हर मनुस्य अपने भविष्य को लेकर चिन देत रहता है हर कोई अपने भविष्य के बारे में जानने के लिए सजग रहता है वहीं जो तिस कनुसार अकाश मंडल में इस्तित 27 नक्षर्थ और 9 ग्रहों के कारण ही हमारी राशियों पर प्रभाव पड़ता है जिसके कारण हमारे जिन्दिगी में कभी दुख तो कभी सुख आते रहते हैं आकसर देखा गया है कि जब भी ग्रहों ने अपनी चाल बदली है तो इंसान के जीवन में परिवर्तन देखने को मिलता है वहीं मालक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है जिसके कारण मालक्ष्मी एक राशी पर हो रही है महरवान जिससे इस राशी के लोगों में खुशियां ही खुशियां आने वाली है जिहां वो राशी है मिथुन राशी मितुन राशी वाले लोगों को बता दे कि आने वाला महीना आपके लिए खुशियों की बहुचार लेकर आ रहा है मालक्षमी एक राशी पर महरबान हो रही है साती इस राशी पर मालक्षमी के किरपा से ओफिस में आपके कामों की तारीफ होगी साथ यह आपका प्रमोशन भी हो सकता है और समाज में फिछले कामों को लेकर उसकी तारीफ भी होगी वहीं जो लोग राजनीती छेतर से जोड़े हैं उनके कामों को लेकर आसपास के लोग उनकी तारीफ के पुल बान सकते हैं वहीं दामपत्य जीवन सुख में बना रहेगा इस राशी के जो स्टूडेंट से उनके लिए करियर के नए रास्ते खुल सकते हैं वहीं जो लोग बिजनस करते हैं उन्हें आपार धनलाब के योग बन रहे हैं जिससे आपका मन प्रसन होगा वहीं जो लोग ने बैपार खुलने की सोच रहे हैं वो लोग मालक्ष्मी का नाम लेकर खुल सकते हैं आपको फाइदा ही फाइदा होगा साथ ही आपको धनलाब भी हो सकता है नैशनली स्पीचोल से रानिक खिरपोर